कहती है, बेटी हुई तो बेटी को पढ़ाया घर जाना ही पड़ता है, जाना तो पड़ता है दोस्तों, पढ़ाये लिखाये माँ पापा ने, प्यार दुलार दिया माँ पापा ने, चंसकार भी दिया माँ पापा ने, बेटी बड़े हुई बेटी को साधी व्याँ खड़ दिया बेटी रोएगी धीरे धीरे सब कुछ भूल जाएगी यही तोबिधी का विधान है भगवान जब जनम देते हैं तबी उसका कर्म, धर्म, अर्थ, सुर्थ, सर्थ सब लिख देते हैं यहां हम उनके पुतले हैं, हम बस वो जैसे चलाते हैं, वैसे ही चलते हैं बेटी यही कहती है, जनम देने वाले मा पापा हमारे उपर खर्च करने वाले मा पापा पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, अच्छा संसकार दिलाते हैं हम फिर गेरों के घर जाते हैं हम जितना भी इंकम करें अपने मा पापा को नहीं दे सकते मा पापा लेंगे भी नहीं उनको ऐसा लगता है बेटी का कमाया हुआ खाया तो हम परिजदार हो जाएंगे हम यहां से स्वर्ग नहीं जा पाएंगे पते नहीं क्या रिवाज है ये है भी नहीं भी यह तो पता नहीं पर अपना अपना रिवाज है वह तो निभानाई पड़ता है बेटी के लिए बड़ा कठीन हो जाता है यहां रिवाज को सो दूर से मा पापा घर में आते हैं बेटी की वहां अगर मा पापा पानी भी ना पिये बेटी तो रो रो कर विहाल हो जाती है न जाने कितनी च्छन रोना पड़ता है इस रिवाज के चलते पर क्या करें यही तो बिदी का विदान है दोस्तो बेटी जनमते हैं जो घर में वो घर के लोग खुश किस्मत वाले भी हैं और थोड़ा दुखी भी होती है यही कहते लिए दोस्तो आप सभी को जाए हिं जाए भारत आप सभी ने मुझे इतना प्यार दिया इसके लिए मैं आप सभी के तितिक क्या रहोंगी हमेशा आप सभी ऐसे ही प्यार देते रहिएगा दोस्तो